भयंकर तपती हुई गर्मी में ठंडी ठंडी लस्सी सभी को बहुत पसंद आती है। Hello guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं gulkand lassi. इससे पहले आपने लस्सी तो बहुत पी होगी, लेकिन एक बार gulkand lassi बना के देखिएगा, बड़े से लेकर छोटे तक सभी को बहुत पसंद आएगी और मांग मांग के पियेंगे। चलिए इस रेसिपी को शुरू करेंगे। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। gulkand lassi बनाने के लिए मैंने लिया है दही। ये मेरे घर की जमाई हुई दही है और इसके ऊपर पहले हम ऐड करेंगे थोड़ा सा पिस्ता। तो पिस्ता को मैंने यहाँ पर चॉप करके बारीक इस्तेमाल किया हुआ है। ऊपर से जब आप पिस्ता डाल देते हो ना तो लस्सी का स्वाद ज़्यादा टेस्टी आता है। ये देखिए एकदम गाढ़ी जो है दही बनाया हुआ है मैंने, और इसका वीडियो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि Meethi dahi kaise banana है घर पे, आप ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, आप सभी को बहुत पसंद आएगा और बहुत ही आसान तरीके से आप अपने घर पे दही जमा सकेंगे, वो भी मीठी एकदम मार्केट वाली। तो दही को हम ऐड करेंगे एक बाउल में, जिसमें कि हम अच्छे से लस्सी बना पाएँ। तो ये मैंने थोड़ी सी जो है दही बचा लिया है, इसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। gulkand lassi को और स्वादिष्ट बनाने के लिए और फ्लेवर देने के लिए मैंने लिया है यहाँ पर बारीक चॉप किया हुआ पिस्ता। ये दो चम्मच पिस्ता है, साथ में दस बारह पीस जो है आप काजू के ले लीजिए। इसे हमें ग्राइंड करना है, तो ग्राइंडिंग जार में डाल के हल्का मोटा मोटा मैंने ग्राइंड किया हुआ है, ये देख सकते हो आप। इस तरीके से अगर आप मोटा मोटा ग्राइंड करके फिर लस्सी में इस्तेमाल करते हो तो टेस्ट बहुत अच्छा आता है। जब दांतों के नीचे लस्सी पीते समय ड्राई फ्रूट का स्वाद आता है ना, मज़ा आ जाती है। उसके बाद लस्सी बनाने के लिए हमें चाहिए गुलकंद। तो आपको गुलकंद किसी भी पान के ठेले पे या फिर किराना स्टोर में बहुत ही आराम से मिल जाता है और बहुत ज़्यादा महंगा नहीं मिलता है, ये काफ़ी सस्ता मिलता है। गुलकंद की जो तासीर होती है वो ठंडी होती है और गर्मी के मौसम में इसकी लस्सी काफ़ी स्वादिष्ट लगती है और आपके पेट को काफ़ी ठंडक पहुंचाती है। तो सारी तैयारी हो चुकी है, अब हम लस्सी बनाना शुरू करेंगे। तो जो मैंने दही लिया था ना, वो मीठी दही लिया हुआ था, लेकिन इतनी मीठी नहीं थी कि हमें चीनी डालने की ज़रूरत ना पड़े। तो मैंने यहाँ पर ये चार पाँच चम्मच चीनी का इस्तेमाल किया हुआ है। आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, लस्सी जितना मीठी बनाना चाहते हैं उस हिसाब से। दही और चीनी को हमें जो है दो तीन मिनट तक अच्छे से मिक्स करना है, जब तक कि चीनी पिघल ना जाए। फिर इसमें हम ऐड करेंगे दूध की मलाई। तो ये घर में जो दूध आता है ना, उसी की मलाई मैंने निकाल के एक चम्मच भर करके इस्तेमाल किया हुआ है। ध्यान रखिएगा कि मलाई बहुत दिन की नहीं होनी चाहिए। मलाई का इस्तेमाल करने से बहुत ही बढ़िया क्रीमी फ्लेवर आता है लस्सी का।
मलाई को दही के साथ दो तीन मिनट तक अच्छे से मिक्स करेंगे। मैंने घर की मलाई का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो मार्केट वाली क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें इसमें ऐड करना है गुलकंद। तो गुलकंद जो है ना काफ़ी मीठा होता है। यहाँ पर मैंने एक चम्मच भर करके गुलकंद का इस्तेमाल किया हुआ है, आप क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। खुशबू के लिए आधा चम्मच इलायची पाउडर का इस्तेमाल करेंगे। एक बार फिर से सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो मैंने यहाँ पर लस्सी बनाने के लिए अंडा फिटनी का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो मथानी का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर ग्राइंडिंग जार में आप लस्सी को बना सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद आप देख सकते हो कि ये लस्सी जो है ना काफ़ी गाढ़ी दिखाई दे रही है। अगर हम इस लस्सी को इतना गाढ़ी रखेंगे ना तो ये पीने में मज़ा नहीं आएगी। तो इसमें हमें जो है ऐड करना है पानी। तो यहाँ पर आपको जितना गाढ़ी चाहिए लस्सी उस हिसाब से आप पानी की क्वांटिटी इस्तेमाल कीजिएगा। मैंने यहाँ पर आधी गिलास से ज़्यादा पानी का इस्तेमाल लगभग किया हुआ है। पानी को भी हम मिक्स कर देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देते हैं काजू और पिस्ता, जो हमने मोटा मोटा ग्राइंड किया था ना, लास्ट में इसका इस्तेमाल करेंगे। ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल करने से टेस्ट तो अच्छा आता ही है और काफ़ी जो है ना हेल्दी भी हो जाती है। ठंडा फ्लेवर देने के लिए हम यहाँ पर बर्फ़ के टुकड़े कुछ इस्तेमाल करेंगे। जितना लस्सी को आप ठंडा बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप इस्तेमाल करिएगा। मिक्स कर देंगे। ये हमारी जो है gulkand lassi बनकर तैयार हो चुकी है। इसे हमें सर्व करना है। तो सर्व करने के लिए आप कोई भी ग्लास या फिर कटोरी का इस्तेमाल कर सकते हो। मैंने यहाँ पर ये छोटी छोटी कटोरियों का इस्तेमाल किया हुआ है। इसे हमें अच्छे से डेकोरेट करना है। लस्सी डालने के बाद हम इसे जो है, लस्सी डालने के बाद जो दही हमने मीठी वाली बचा के रखा था ना, आधा आधा चम्मच उसका इस्तेमाल करेंगे। ऊपर से दही डाल देने से जब आप लस्सी को पियोगे ना, बहुत ही बढ़िया जो है टेस्ट आएगा। फिर मैंने डेकोरेट करने के लिए यहाँ पर रुआवज़ा लिया हुआ है। आधा चम्मच जो है रुआवज़ा आप गोल गोल करके ऊपर से डाल देते हो तो देखने में भी बहुत ही प्यारा आएगा और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आ जाता है। लस्सी के ऊपर से हम पिस्ता और काजू से डेकोरेट करेंगे और ठंडी ठंडी लस्सी सर्व करेंगे। ये पीने में काफ़ी टेस्टी लगती है और सभी को बहुत पसंद आने वाली है। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को भी मेरा ये तरीका पसंद ज़रूर आया होगा। घर पे बना के ट्राई करिएगा, आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल पर नया है तो चैनल सब्सक्राइब करिएगा। मिलती हूँ मैं एक नई रेसिपी में। Bye guys.